Hello students, these are short answer type questions of your chapter 4 Socrates. देखिए क्वेश्चन नंबर वन, मैंने आपको केवल वही क्वेश्चन दिए हैं जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट हैं। Why did Socrates talk to people? सुकरात लोगों से बात क्यों करते हैं? और दूसरा क्वेश्चन है what was Socrates aim in talking to people? सुकरात का लोगों से बात करने का क्या उद्देश्य था? आंसर देखिए, Socrates used to talk to people to teach them. सुकरात लोगों से बातें किया करते थे। टू टीच देम उन्हें सिखाने के लिए, to think on their own कि वो अपने खुद के बारे में सोचें। सो डैट ताकि they might use their thinking जिससे कि वो अपनी थिंकिंग का प्रयोग करें यानी अपनी सोच का प्रयोग करें। टू फाइंड पता लगाने में व्हाट वाज जस्ट कि क्या न्यायिक है, जस्ट मतलब न्यायिक है यानी न्याय की दृष्टि से सही है, एंड नोबल और श्रेष्ठ है। तो सुकरात लोगों को से जो बातें करते थे वो केवल उन्हें ये सिखाने के लिए करते थे जिससे कि वो अपनी विचारधारा का प्रयोग करके ये पता लगा सकें कि क्या न्यायिक है और क्या श्रेष्ठ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, What did Socrates want Athens to be? सुकरात एथेंस को क्या बनाना चाहते थे या सुकरात क्या चाहते थे कि एथेंस बन क्या बन जाए? What did he ask the people to do to achieve this aim? उन्होंने लोगों से अपना उद्देश्य प्राप्त करने के लिए क्या कहा? ठीक है, यह फिर से देख लीजिए चाहे तो। व्हाट डिड ही आस्क, उन्होंने क्या कहा, टू पीपल लोगों से, टू डू करने के लिए, और क्या करने के लिए, टू अचीव दिस एम इस उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए। ठीक है, तो देखिएगा आगे, Socrates wanted Athens to be a perfect state. सुकरात चाहते थे कि एथेंस एक पूर्ण राज्य बन जाए। टू अचीव दिस एम और इस उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए ही एडवाइस द पीपल, उन्होंने लोगों को एडवाइस की यानी सलाह दी। टू ट्रेन, ट्रेन होता है प्रशिक्षित करना, देयर माइंड की वो अपना दिमाग प्रशिक्षित करें। ही टोल्ड हिज कंट्री मैन, उन्होंने अपने देशवासियों को बताया डैट कि एवरीवन मस्ट लर्न, कि हर किसी को सीखना चाहिए। क्या सीखना चाहिए? टू थिंक सोचना, फॉर हिमसेल्फ खुद के बारे में, सो डैट ताकि they would have the power to see जिससे कि उनके पास शक्ति आ जाए देखने की। क्या देखने की शक्ति आ जाए? व्हाट वाज राइट कि क्या सही है, जस्ट न्यायिक है, ट्रू सत्य है, एंड ब्यूटीफुल और सुंदर है, जिससे कि उनके पास ये सब देखने की शक्ति आ जाए कि क्या सही है, न्यायिक है, सत्य है और सुंदर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। How did the great and eventful life of Socrates end सुकरात की महान और इवेंटफुल क्या, जिसमें तरह तरह की इंसिडेंट होती रहती हैं। इस तरह के जीवन का अंत हो गया। यानी किस तरह से सुकरात के महान और इवेंटफुल जीवन का अंत हो गया। अब देखिए। Due to his great thoughts अपने महान विचारों के कारण Socrates became very popular among the people सुकरात लोगों के बीच बहुत ही पॉपुलर हो गए, यानी प्रसिद्ध हो गए। The ruler rulers of Athens Athens पे जो रूल करने वाले थे could not bear it इस चीज़ को सहन नहीं कर पाए। यानी जो उस समय एथेंस पे शासन कर रहे थे, वो इस चीज़ को सहन नहीं कर पाए। क्या कि ये इतना फ़ेमस क्यों हो गए? एज द रिज़ल्ट और परिणाम यह हुआ ही वाज चार्ज उन पर आरोप लगा दिया गया। चार्ज कर दिया मतलब आरोप लगा दिया गया। फॉर मिसलीडिंग मिसलीडिंग क्या? पथ भ्रष्ट करने का the young युवाओं को। और उन पर यह आरोप लगा दिया कि ये युवाओं को पथ भ्रष्ट कर रहे हैं। And was condemned to death और फिर उन्हें मौत की सज़ा दी गई। कंडेम्ड क्या होता है? सज़ा। और फिर उन्हें मौत की सज़ा दे दी गई। और इसी तरह से क्या हुआ? उनके इवेंटफुल लाइफ का एंड हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। What did Socrates say to his followers in the court सुकरात ने अपने फॉलोअर्स से क्या कहा? कहाँ पर? कोर्ट में। यानी सुकरात ने कोर्ट में अपने अनुयायियों, फॉलोअर्स क्या होते हैं? अनुयायियों से क्या कहा? क्या कहा देखिए। Socrates said to his followers, सुकरात ने अपने फॉलोअर्स से कहा इन द कोर्ट कोर्ट में डैट की दे वुड गेन नथिंग कि उन्हें कुछ भी प्राप्त नहीं होगा। गेन होता है प्राप्त करना। By taking away the last few years of his life उनके जीवन के अंत के कुछ वर्ष लेकर। मतलब क्या है? जैसे उनके अनुयायी ये चाहते थे कि ये जीवित रहें, ठीक है? तो वो ये कहते हैं, कोई बात नहीं, अगर मैं छुप के इनसे जीवित भी रह जाऊँगा तो तुम्हें क्या फ़ायदा होगा? कोई फ़ायदा नहीं होगा, ठीक है? और मुझे वैसे भी ज़्यादा साल जीना तो है नहीं, क्योंकि हर आदमी की लाइफ इतनी ज़्यादा तो होती नहीं कि वो हमेशा जीता रहे। तो वो कह रहे हैं, मेरे जीवन के अंत के वर्ष लेकर भी तुम्हें कोई फ़ायदा नहीं होगा। He was willing to die many deaths वो कई मौतें मरने के लिए तैयार थे फॉर what उस चीज़ के लिए ही बिलीव्ड जिस पर वो विश्वास करते थे टू बी ट्रू कि ये सत्य है जस्ट न्यायिक है एंड ऑनरेबल और सम्माननीय है। वो ये कहते थे कि मैं झूठ में नहीं जीना चाहता। जो चीज़ सच है, न्यायिक है, सम्माननीय है, उसके लिए तो मैं कई चीज़ कई मौतें मरने के लिए राज़ी हूँ। तभी तो उन्होंने ये लिखा था कि मेरे लास्ट के वर्ष लेके तुम्हें कुछ भी फ़ायदा नहीं होगा। Next question.
How was sentence to death carried out in Athens? Sentence होती है वही सज़ा, डेथ तो पता ही है मृत्यु की। उस समय एथेंस में मौत की सज़ा किस, कैसे दी जाती थी? तो इन एथेंस, एथेंस में when death sentence was to be carried out, जब मौत की सज़ा दी जाती थी, the convict, convict होता है जो बेचारा जो पकड़ा जाता है, जो व्यक्ति मतलब किसी दोष में, वो was given a cup of poison to drink, तब क्या होता था, दोषी को एक कप जहर पीने के लिए दे दिया जाता था। ये क्वेश्चन आपकी नॉलेज के लिए दे दिया है जिससे कि आपको ध्यान में रहे। ऐसे ही नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who was Crito? Crito कौन था? What request did Socrates made to him? और सुकरात ने उससे क्या प्रार्थना की? तो देखिए, Crito was one of the pupils of Socrates. सुकरात के पपिल्स हो गए शिष्यों में से एक क्रीटो था, यानी क्रीटो सुकरात के शिष्यों में से एक था। Socrates requested to pay the debt. सुकरात ने प्रार्थना की कि कर्ज को चुका दे, ऑफ अ कॉक, कॉक का यानी मुर्गे का। उसने प्रार्थना की कि मुर्गे का जो कर्ज है वो चुका दे। किसे? एस्क्लेपियस को। एस्क्लेपियस को उस मुर्गे का कर्ज चुका दे। ये एक नेम है। ये भी आपको इसलिए बता दिया कि आपको ध्यान रहे। I hope you understand. यही क्वेश्चन याद कर लेना और आपके एग्ज़ाम में आ जाएंगे। ओके।